जी नमस्कार, नमस्कार, good evening and welcome to all of you मेरे दोस्तों। मेरा नाम है शांतनु शुक्ला और मैं आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं bankersadda डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। देखो देरी हुई है नो डाउट, लेकिन देरी क्यों हुई है ये भी आप सारे लोग जानते हैं, है ना। बैक टू बैक मतलब लगे थे, चूंकि ओकेजन ही इतना खतरनाक है मेरे दोस्तों, आप सारे लोग जानते हैं। और यार थोड़ा एक सेकंड का हम टाइम लेंगे यार, ये बहुत ऑकवर्ड लग रहा है। चलो हम ऐसे बोल रहे हैं तो देखो क्या है ना कि एक तो बहुत बड़ी खुशखबरी है, और चूंकि <clears throat> आप सारे लोग सीरियस कैंडिडेट हैं, अवेयर रहते हैं, तो ऐसा कुछ नया नहीं, आप सबको पता तो चल ही गया होगा, है ना। आज के दिन मेरे दोस्तों बहुत सारे आपके जो मन के वहम थे ना, उसका अंत हुआ। हाँ, मन के जो आपके भ्रम थे, मन के वहम थे, उसका एक तरीके से अंत हुआ आज। और वो कि क्या वास्तव में सीईटी 2021 में होगा कि नहीं होगा, है ना। मन में भ्रम था, मानो ना मानो उस पर देखो बातें तो ठीक है, हम लोगों ने भी जितनी हमारी एजम्पशन थी हमने अपनी एजम्पशन बताई आपको कि नहीं भैया ऐसा कुछ नहीं होने वाला। हर बार हमने जो सेशन भी किए कि 2021 में आपका बैंकिंग बिल्कुल फ्रेश होगा, जैसे मतलब गवर्नमेंट एग्जाम होते वैसे ही होंगे। लेकिन आपकी भी कुछ एजम्पशन, लेकिन वस्तुतः चीजों पे है ना, एजम्पशन तो अलग विषय, एक मुहर लगना, एक ठप्पा लगना, वो कहीं ना कहीं ज्यादा सुकून देता है। तो ऐसे ही आपको सुकून मिला आज आईबीपीएस का जो कैलेंडर आउट हुआ, इससे कई चीजें साफ हो गई कि ठीक है भाई 2021 हमारे पास पूरा पूरा है। आईबीपीएस के कैलेंडर में खास बात ये रही मेरे दोस्तों, इशारा हो गया कि 2022 में सीटी आने वाला है। आप अगर ध्यान दें तो, क्योंकि गवर्नमेंट का प्रस्तावित क्या था, गवर्नमेंट ने बोला ना सितंबर में हम लेके आएंगे, और आप देखो तो सितंबर अक्टूबर तक ही अपना एग्जाम वगैरह आईबीपीएस निपटा रहा है। सब लोग देखे होंगे कि हाँ भाई आईबीपीएस अपना सितंबर अक्टूबर तक पूरा का पूरा एग्जाम निपटा ले रहा है। जो आपका IBPS Clerk दिसंबर में होता था हर साल, अभी क्या है कि आप खुद देखो अगस्त सितंबर अक्टूबर में मेंस वगैरह है, ठीक है। हर बार तो ये होता था कि भैया अगले साल के जनवरी में जाके IBPS Clerk का मेंस होता था, जैसे अभी देखो मेंस लगे हुए हैं, हर बार यही होता था। तो इससे एक इशारा तो पता चल गया कि हाँ भाई होगा क्या कि 2022 में आपका सीईटी भी फाइनल है, 2021 में बैंकिंग फ्रेश और 2022 का सीईटी फाइनल। अब इससे क्या समझ आती है, छह महीने आपके पास तकरीबन वक्त है आईबीपीएस के लिए। SBI Clerk आएगा अभी, SBI Clerk नोटिफिकेशन देगा सीधा, हाँ कि महीने दो महीने बाद एग्जाम। तो आपको खुद लग रहा होगा कि हाँ मेरे पास इतना वक्त है कि अब हम आराम तो नहीं ही कर सकते, अब मुझे गंभीर होकर पढ़ाई पे फोकस करना है। सब लोग एग्री कर रहे होंगे इस बात से, ठीक है।
ओके, हाँ, तो को, को, कोड के लिए मैंने बता दिया ना, कोड तो आपका वाई वन सेवन नाइन है, हमने कोड बताया। तो अब देखो जिनको जिनको बैंक महापैक लेना है, खटाखट बैंक महापैक वगैरह ले लो। यूट्यूब पे क्लासेस बिल्कुल शिद्दत के साथ आप ज्वाइन करें, जो पेड क्लासेस चल रही हैं पेड, लेकिन अब कहने का मतलब लापरवाही मत करना, ठीक है। 78% ऑफ के लिए कोड अप्लाई करो, मेरा कोड है ये, ताबड़तोड़ तरीके से बैंक महापैक वगैरह सब आप ले सकते हैं, ठीक है। अब जरा मुद्दे वाली बात हम आपको बता दें, देखो कुछ चीजें हम आपको बता रहे थे मेरे दोस्तों, <clears throat> ठीक है। और देखो आपने स्किप कर दिया कोड कोड पूछ के, तो हम आपको बता रहे थे मेरे दोस्तों कि बैंक महा, वो यार बैंक महापैक कह रहे हैं, देखो ये होता है जल्दबाजी में, है ना। आरंभ किया जाए, बिल्कुल आरंभ कर रहे हैं मेरे दोस्तों, बिल्कुल हम आरंभ करने वाले हैं। कुछ और जानकारी हम आपको बता दें, आईबी का बैच ये क्रैश कोर्स कल स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, बहुत ही, हाँ क्रैश मतलब क्रैश कोर्स ही है, ठीक है। तो क्रैश कोर्स है, कल से स्टार्ट हो रहा है, बड़ी कम प्राइस है, आप इसको आठ, साढ़े आठ सौ, नौ सौ के आसपास, नौ सौ कुछ रुपए आपको कोड अप्लाई करोगे तो नौ सौ के आसपास में आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो जो लोग आईबी का फॉर्म फिल कर सकते हैं इसको जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अब चलिए और आगे बढ़ते हैं हम लोग। आज हम लोग, हाँ अब पढ़ाई की बात शुरू किया जाए, अब स्टार्ट करें। अब एक काम करो, आप सारे लोग थोड़ा शेयर वगैरह भी करना शुरू करें। हाँ क्या है कि थोड़ा सा आप लोग इधर उधर हो गया भाई काफी टाइम से, है ना, काफी टाइम से इधर उधर, मतलब अब दूसरी चीज एक आप लोग के मन में था कि एग्जाम वगैरह तो अभी है ही नहीं है, तो मेरे दोस्तों अब तो जग जाओ आप सारे लोग, हम्म, अब तो आप सारे लोग जग जाएं। आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने, देखो अब तैयारी करनी कैसे ये भी तो जानो, है ना। हम लोग है ना एक लेवल तक यूट्यूब पे डिस्कस कर रहे हैं, एक लेवल तक स्टार्टिंग हम कर रहे हैं, बिल्कुल बेसिक से ही कर रहे हैं, हर बिगनर के लिए हर बिगनर सीख सकता है, लेकिन एक लेवल तक डिस्कस कर, एक लेवल तक ही डिस्कस कर रहे हैं। आप इस चीज को ध्यान रखिए, कंप्लीट प्रीलिम्स प्लस मेंस की तैयारी अभी से शुरू कर दो, अचानक से मेंस के लिए आपको वक्त नहीं मिलेगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा, अचानक से मेंस के लिए वक्त नहीं मिलेगा, इसलिए बुद्धिमानी अभी इसमें है कि अच्छे से हर एक कंसेप्ट को आप सारे लोग दोस्तों क्लियर करते रहें। आज का जो हम लोग का टॉपिक है दोस्तों वो है mixture and Alligation, ठीक है, थंबनेल पे आप लोगों ने देख ही लिया होगा, mixture and Alligation. हम लोगों ने अब तक जो टॉपिक अपने हैं, जिस तरीके से हमने आपके सामने स्टडी प्लान में डिस्कस किया था, उस तरीके से हम लोगों ने शुरुआत किया है, उस तरीके से ही हम लोग कंटिन्यू किए हुए हैं। Mixture and Alligation करने वाले हैं दोस्तों, mixture तो करेंगे, साथ में आज Alligation के भी सवाल हम लोग करने वाले हैं। कुछ बेसिक बातों के हम आपको बताएं मेरे दोस्तों, तो mixture की देखो फ्रेमिंग जो होती है ना, आपको थोड़ा सा आपकी विजुअलाइजेशन जो है ना, मतलब चीजों को थोड़ा इमेजिन करना पड़ेगा बेहतर तरीके से, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम आपसे ये कहें कि एक आपके पास सपोज कोई कंटेनर है, ठीक है, आपके पास, आपके पास एक बर्तन हो गया ये, ठीक है, मान लिया मैंने कि ये आपका एक बर्तन है, ठीक। इसमें मैंने मिल्क वाटर का रेशियो आपको बता दिया कि भैया मिल्क और वाटर का जो रेशियो है वो है टेन रेशियो नाइन के बराबर, टेन रेशियो नाइन हमारे मिल्क और वाटर का रेशियो है। अब मैंने आपसे ये कहा कि मेरे दोस्तों अब आपने इसमें क्या किया कि आपने इसमें थोड़ा सा पानी मिला दिया, अब इसमें आपने थोड़ा सा पानी मिला दिया।
पानी की मात्रा भी हमने चलो आपको बता दी, पानी की मात्रा हम आपके सामने कह देते हैं। पानी कुछ मिलाया आपने और आपका जो नया रेशियो बना मेरे दोस्तों, वो नया रेशियो मैंने आपके सामने कह दिया। नया रेशियो बन गया मेरा फाइव रेशियो सेवन का, ठीक है, फाइव रेशियो सेवन का। और मैंने आपसे कहा कि आपने इसमें पानी मिलाया है पच्चीस लीटर के बराबर, आपने इसमें 25 लीटर के बराबर पानी मिलाया है। तो हम आपसे पूछ रहे हैं कि बताइए भाई, आप ये बताएं कि आ, mixture की इनिशियल क्वांटिटी क्या है, mixture की इनिशियल क्वांटिटी क्या है, इनिशियल mixture. अब देखो ये तो मेरा एक तरीके से सवाल बन गया है ना, इनिशियल क्वांटिटी क्या है, ये तो मेरा एक तरीके से सवाल बन गया। अब सवाल को डील करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, मुद्दे वाली बात ये, सवाल को डील करने के लिए क्या करेंगे, क्या कोई मैथ का फॉर्मूला रटेंगे? भाई सीधी सी बात है, क्या गुरुजी इसमें कोई फॉर्मूला होता है, क्या इसमें कोई सूत्र होता है? कुछ नहीं होता। आप कितना बेहतर अपने दिमाग में चीजों को इमेजिन कर सकते हैं, सिर्फ इतना होता है। यानी कि जैसे ही अब आपसे कहा गया, इमेजिन करो आपके सामने कोई कंटेनर रखा है, ऐसे इमेजिन करो आप, ठीक है, और वहां पे आपको मिल्क वाटर का रेशियो टेन रेशियो नाइन बताया गया, तो रेशियो आप पढ़ चुके हैं, इसके अकॉर्डिंग आप ये मान के चलेंगे कि जितना रेशियो दिया गया वही हमारी वैल्यू है कुछ देर के लिए। यानी आप मान के चल रहे हो मिल्क की क्वांटिटी टेन है और वाटर की क्वांटिटी दोस्तों नाइन है, आप ऐसा एज्यूम कर रहे हैं। अब जबकि पानी मिलाया गया है तो क्या दूध की मात्रा में कोई परिवर्तन हुआ? मेरे दोस्तों एक बात बताएं, क्या दूध की मात्रा में कोई परिवर्तन हुआ? आप कहोगे बिल्कुल नहीं हुआ। अगर सिर्फ पानी मिलाएंगे तो दूध तो मेरा स्थिर रहेगा ना, दूध तो मेरा कांस्टेंट रहेगा। और अगर दूध की मात्रा में कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ है तो इसका मतलब मुझे मिल्क को रखना पड़ेगा कांस्टेंट। मेरे दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, मिल्क को रखना पड़ेगा कांस्टेंट। ऊपर लिखा था दस, नीचे भी मुझे दस बनाना है। नीचे कितना लिखा है अभी? पांच लिखा है, आप इस पांच को दस बनाएंगे। कैसे? दो से कर दिया मल्टीप्लाई, कर दिया दो से मल्टीप्लाई। इसका मतलब अब देखो मेरा ऊपर भी मिल्क दस यानी नीचे भी मिल्क दस होना चाहिए, कर दिया मैंने नीचे भी दस। और ये हमारा वाटर कितना हुआ दोस्तों, आपने कहा चौदह के बराबर। अच्छा पहले तो वाटर आपका नाइन था, अभी कितना हो गया, चौदह हो गया। कितना आपने वाटर मिलाया, आपने फाइव यूनिट वाटर मिलाया। इस पांच की वैल्यू क्वेश्चन ने बताई पच्चीस लीटर के बराबर, तो पांच की वैल्यू अगर पच्चीस लीटर के बराबर तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, आपने कहा पांच लीटर के बराबर। वन यूनिट की वैल्यू पांच लीटर हो गई। इसका मतलब आपसे कहा जा रहा है मिल्क प्लस वाटर, इनिशियल पूछा गया ना, मिल्क प्लस वाटर दस और नौ मिलकर उन्नीस, उन्नीस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आपको होगी पंचानवे लीटर के बराबर। आज के सेशन में हम दो तीन टाइप की चर्चा करने वाले हैं। एक तो हमारा ये रहेगा, दूसरा हमारा दोस्तों क्या रहेगा, Alligation रहेगा। Alligation के भी हम लोग सवाल करने वाले हैं। तो इन सारी चीजों को, मेरे कहने का मतलब समझ पाए ना, आपको किस अप्रोच से डील करना है क्वेश्चंस को, बस हमें इस पे फोकस करना है कि अगर वाटर मिलाया गया तो मिल्क मेरा कांस्टेंट, बस इतना ही तो किया, और वो भी कोई फॉर्मूला कोई सूत्र नहीं है, आपके दिमाग में ये बात रहती है, है भाई, रहती कि नहीं रहती बताओ आप। अब आइए दोस्तों और आगे कंटिन्यू करते हैं। इसी एक सिद्धांत, इसी एक प्रिंसिपल को लेकर के ही हमें आगे बढ़ना है। इसी कंसेप्ट पे हम लोग सवालों का डिस्कशन करेंगे। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे आ रहा है दोस्तों, ये रहा आपका पहला सवाल। शुरू करते हैं इसी एक कंसेप्ट को लेते हुए आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। तो शुरू किया जाए और आप लोग थोड़ा शेयर वगैरह भी कर दें मेरे दोस्तों, ठीक है। चलिए, ठीक, समय समाप्त तो हो चुका है। हाँ भाई, समय समाप्त तो हो चुका है। अब आगे कंटिन्यू करते हैं, देखो ध्यान से। इसमें आपसे पहले, सबसे पहले क्या बोला गया? बोला गया दूध और पानी का 40 लीटर का mixture है, जिसमें दूध पानी का अनुपात दिया है। दूध का पानी से अनुपात इतना बनाने के लिए, अच्छा जी, कितना क्या मिलाना है आपको करने के लिए, पानी की कितनी मात्रा मिलानी है आपसे ये पूछ रहा है। यानी मिल्क वाटर का रेशियो ऑलरेडी इसने दे रखा है। मिल्क वाटर का रेशियो कितना दे रखा है, आपने कहा सात और एक अनुपात दे रखा है, ठीक है, मेरी बात समझ पा रहे हैं। मिल्क वाटर का रेशियो दिया है, नया रेशियो बनाना कितना है, आपने कहा तीन और एक बनाना है। नया रेशियो बनाना कितना है, आपने कहा तीन और एक बनाना है। चलो ये भी बात सही रही। फिर मुझे आप इतना बताएं, तीन और एक तो बनाना है, आप मुझे इतना बताएं दोस्तों, कहा जा रहा है पानी कितना मिला है। अच्छा पानी आपको मिलाना है, अगर पानी आप मिलाओगे तो क्या दूध की मात्रा में कोई परिवर्तन होगा, क्या मिल्क की क्वांटिटी में कोई परिवर्तन होगा? कभी नहीं। अगर आप पानी मिलाएंगे तो मिल्क तो मेरा कांस्टेंट रहेगा ना फिर भाई, मिल्क तो कांस्टेंट रहेगा। अच्छा जी, तो मिल्क कांस्टेंट किया जाए, यह सात है यहाँ तीन है, बराबर करने के लिए आप इसको तीन से मल्टीप्लाई करोगे, कर दिया तीन से मल्टीप्लाई। नीचे क्या करेंगे आप सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया, सेवन से मल्टीप्लाई। ये वैल्यू कितनी होगी मेरी 21, यानी अब मिल्क मान के चल रहे हैं आप 21, सात को भूल जाना। इनिशियल मिल्क कितना तो 21, इनिशियल वाटर कितना तो आपने कहा तीन, इनिशियल मिल्क 21, इनिशियल वाटर तीन हो गया। यहां पे आप देखो फाइनली मिल्क कितना आपने कहा 21, फाइनली वाटर कितना आपने कहा 7। इसका मतलब ये हुआ कि आपने पानी मिलाया कितना, कितना पानी आपने मिलाया मेरे भाई, आपने पानी मिलाया है चार, आपने पानी मिलाया है चार, लेकिन मुझे चार की वैल्यू नहीं पता, मुझे इस चार की वैल्यू चाहिए, मुझे इस चार की वैल्यू चाहिए, मुझे चार की वैल्यू नहीं पता। अच्छा वैल्यू मिलेगी कैसे, तो आप यहां पे देखेंगे <clears throat> इक्कीस और तीन मिलके कितना 24, इस 24 की वैल्यू क्वेश्चन ने दे रखी है कितने के बराबर, 40 लीटर के बराबर। बताओ हाँ, 24 की वैल्यू क्वेश्चन ने कितने के बराबर दे रखी है, 40 के 40 लीटर के बराबर। आपको किसकी वैल्यू चाहिए, चार की वैल्यू चाहिए कि नहीं चाहिए बताओ। 24 की वैल्यू 40 लीटर तो चार की वैल्यू कितनी, अरे किससे डिवाइड करेंगे भाई, चार निकालने के लिए छह से डिवाइड करोगे, छह से डिवाइड करो तो चार की वैल्यू कितनी आ जाएगी चालीस बटे छह, और चालीस बटे छह का मतलब कितना होता है, आप कहते हो बीस बटे तीन, और बीस बटे तीन का मतलब क्या होता है दोस्तों, अरे सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स, छह दशमलव छह छह होता है। Six complete two by three, option number A मेरे सवाल का करेक्ट आंसर रहा। हम एक ही लॉजिक पे आगे बढ़ रहे हैं मेरे दोस्तों, करना हमें बहुत कुछ है आज, ध्यान रखिएगा, करना बहुत कुछ है। पहला सवाल है आज, आपने पहला सवाल डिस्कस किया है, मतलब पहला सवाल आपने देखा है, चीजें बहुत सीखनी है हमें आज, शिद्दत से पंक्चुअलिटी के साथ सारे सवालों को देखना मत छोड़ना, क्योंकि मैथ का ब्रिज जब टूटता है, है ना भाई, एक चैन सी बनती है, हर टॉपिक के बाद अगला टॉपिक कनेक्टेड होता है, बीच का जो छोड़ते हो इसी से आपकी मैथ्स होती है कमजोर, फिर एक ग्रिप नहीं बन पाती कभी भी, इसलिए शिद्दत से देखते रहना। यहां तक ओके है, एक बार थम्स अप करके बताया जाए भाई, एक बार थम्स अप करके कमेंट बॉक्स में बताया यहां तक ओके डन। आइए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा दोस्तों, शुरू किया जाए। उसी टाइप का सवाल है, आप चाहेंगे कि उड़ा के सॉल्व करें आप इसे। चलिए शाबाश, जी हाय, <laughs> एक बच्चा कह रहा है हाय सर। और तुम लोग थोड़ा लिंक को शेयर भी करो मेरे भाई, ठीक है, ठीक है दोस्तों, थोड़ा लिंक को शेयर भी करें, सेशन को लाइक भी करें, ये सब करते रहें, है ना। <clears throat> चलिए अब इस सवाल को जरा ध्यान से देखें। 15 लीटर मिलाने के बाद, 15 लीटर वाटर मिलाने के बाद, बहुत ध्यान से देखो, 15 लीटर पानी मिलाने के बाद एक mixture जिसमें एसिड वाटर का रेशियो, अब देखो कहानी वही है, एसिड और वाटर का रेशियो बोल दिया, क्या फर्क पड़ता है भाई, 7 और 5 हो गया, ठीक है भाई। अब उसके बाद क्या हुआ, नया एसिड वाटर का रेशियो कितना बन गया, 7 और 8। अच्छा जी, मतलब पहले कुछ अलग रेशियो था, बाद में कुछ अलग बन गया। आपने मिलाया कितना, खींच के आंसर बताओ सारे लोग, सब लोग कर चुके हो इस टाइप का सवाल, और खींच के, हाँ अब ये मत कहना मेरी मैथ कमजोर। आप मुझे इतना बताएं, क्या आपको ये फील हो रहा है कि हाँ भाई अगर एसिड और वाटर घोल के रख दिया जाए और उसमें सिर्फ पानी मिलाया जाए तो एसिड की मात्रा तो स्थिर रहेगी ना, इतना ही तो फील करना है, और क्या फील करना भाई। आपने कहा एसिड की मात्रा तो स्थिर रहेगी ना, एसिड तो कांस्टेंट रहेगा, एसिड कांस्टेंट है ऑलरेडी। अच्छा ना होता तो हम बना देते, बहुत दुष्ट आदमी है हम लोग, नहीं हम लोग हिंदुस्तान में बहुत दुष्ट हैं हम लोग, अगर बराबर ना दिया हो तो हम बना दिए होते उसको। अच्छा बराबर है, कोई बात नहीं। फिर फिर आप बताओ वाटर आपने मिलाया कितना, हम यहाँ पे देखेंगे, हम लोग कहेंगे वाटर हमने 3 यूनिट मिलाया। अच्छा वाटर की 3 यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है, आपने कहा 15 लीटर के बराबर, तो ये 3 यूनिट की वैल्यू 15 लीटर के बराबर, तो 1 यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, आपने कहा 5 लीटर के बराबर। 1 यूनिट की वैल्यू आपको 5 लीटर दिख रही है। आपसे पूछा क्या गया, total amount of water in the new mixture. बहुत ध्यान से समझना, इसे उल्टा सीधा आंसर मत दे देना, शब्दों पे फोकस करें, अर्थमेटिक शब्दों का ही खेल है, भाषा का खेल है, चाहे हिंदी पढ़ो चाहे अंग्रेजी पढ़ो। अब बताओ 1 यूनिट की वैल्यू 5 लीटर के बराबर, कहा गया कि amount of water in the new mixture, amount of water in the new mixture, ध्यान से देखना, नए वाले में पानी कितना है, 5 से मल्टीप्लाई कर दो, कह दोगे 40 लीटर, ऑप्शन नंबर बी। यकीन मानिए बहुत सारे बच्चे 25 लीटर निकाल के बैठे होंगे पक्का, झूठ मत बोलना, 25 निकाल के बैठे होंगे बहुत सारे बच्चे। तो चलिए दूसरा सवाल हमारा हो चुका है, आइए किसी इसी और पैटर्न पे आगे इस चीजों को और कंटिन्यू करते हैं। यहां से देखो, बहुत गंभीरता से समझना, बहुत ही मजेदार सवाल है, इस टाइप की फिक्स फ्रेमिंग होती है, हम आपको यहाँ पे इसके बाद कनेक्ट करेंगे अगले सवाल को इसी से, देखते चलो, इसी के बाद अगला सवाल इसी से कनेक्ट होगा, थोड़ी वेरिएशन के साथ। ग्रिप बनाना सीखो अर्थमेटिक में, ठीक है। हाँ सवाल होते जा रहे हैं, सवाल के लेवल बढ़ते जा रहे हैं, तो आपके लॉजिक और कंसेप्ट भी बढ़ने बढ़ते बढ़, मतलब बढ़ते रहने चाहिए। चलिए टाइमर खत्म हो चुका है, एक बार और टाइमर देते हैं। इसके इसके पूरे कंसेप्ट को बहुत अच्छे से बांध लेना एकदम, जो अभी सिखाने चल रहे हैं। रेशियो है पूरा, ये सिर्फ रेशियो।
<clears throat> नहीं, दक्ष वाले तो सीख लिए हैं, दक्ष वाले mixture कंप्लीट कर चुके हैं। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, आप तुम लोग भी सीखो ना। अब जरा ध्यान से देखो मेरे भाई, इसमें क्या बोला गया कि तीन कंटेनर है और तीनों कंटेनर की जो कैपेसिटी है ना वो बराबर है। ये मेरा कंटेनर पहला, ये मेरा कंटेनर दूसरा, ये मेरा कंटेनर तीसरा। बहुत ध्यान से सुनते चलना एक एक कहानी। हर एक कंटेनर में दूध और पानी का अनुपात दिया है three ratio one, five ratio three मेरे दोस्तों, और साथ ही साथ सेवन रेशियो फाइव। दूध और पानी का मिश्रण आपको पता है, इनके मतलब कंपोजिशन पता है। मिल्क और वाटर का रेशियो इसमें कितना, पहले वाले में कितना दिया गया मेरे भाई, आपने कहा पहले वाले में है थ्री रेशियो वन, ठीक है लिख दिया थ्री रेशियो वन। दूसरे वाले में कितना है, तो आपने कहा दूसरे वाले में जो मिल्क और वाटर का रेशियो है वो है मेरा कितने मेरे भाई, आपने कहा पांच रेशियो तीन। फिर अगले वाले में मिल्क वाटर का रेशियो कितना है दोस्त, तो आपने कहा सेवन रेशियो फाइव, ऐसे दिया गया ना। अब कहा गया इन तीनों को उठा के पलट दिया गया किसी बड़े बर्तन में। अच्छा एक बात बताओ, आपको सॉल्व करने के लिए इसने दे दिया, क्या दिया उसने कहा तीनों की कैपेसिटी बराबर है, इसने एक चीज दे दी, बस यही मेरे काम का था, यही मेरे मतलब का था। इसने कहा तीनों की कैपेसिटी बराबर है, तीनों में बराबर बराबर भरा गया है। अच्छा जी, अब इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, अच्छा तीनों में अगर बराबर बराबर है तो एक्स मान ले क्या, नहीं ईमानदारी से बताओ एक्स मान ले क्या, देखो कह रहा है एक्स से बहुत चिढ़ है गुरुजी, एक्स मत मानिए। हम्म हाँ इस सब में बहुत तेज दिमाग काम करता है तुम्हारा। एक्स नहीं मानना क्यों, कैलकुलेशन को लेंदी बना दे, कैलकुलेटिव बना देगा। अच्छा आपकी चाहत क्या है, क्या मानना, तीन और एक मिल कितना लिखा आपने कहा चार, चार की वैल्यू इतने के बराबर, पांच, मतलब आप चाहोगे कि चार की वैल्यू यहां पे हो, जो भी यहां पे हो चार की वैल्यू मुझे पता चले तो मुझे इंडिविजुअल मिल जाएंगे, फिर हम ऐड कर लेंगे, ऐसे लग रहा है ना। अच्छा जी, ये वैल्यू मतलब चार की वैल्यू, जब चार की वैल्यू इतने के बराबर तो वन यूनिट की वैल्यू निकालोगे तो आप चाहोगे यहाँ जो मतलब इसकी जो मात्रा है वो चार से कटने वाली हो। पांच और तीन मिलके कितना हुआ, आठ की वैल्यू इतनी, आप चाहोगे यहाँ वाली नंबर आठ से कट जाए। अच्छा ये कितना हो रहा है, सात पांच बारह, ये वैल्यू कितनी हो जाए, आप चाहोगे बारह से कट जाए। यानी आप चाहेंगे एक ऐसी वैल्यू मानना जो चार से भी कटे, आठ से भी कटे, बारह से भी कटे। कहो हाँ, चार से भी कटे, आठ से भी कटे, बारह से भी कटे। मेरे दोस्तों एक बार खींच के कमेंट में बताया जाए आप क्या मानना चाहेंगे तीनों की कैपेसिटी। जब एक्स मानने की स्वतंत्रता हो तो आप कुछ भी मान सकते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। जब एक्स मानने के आपके मन में कुछ भी आए कि हाँ भाई एक्स मान सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा एक्स छोड़ के कुछ और मान लेना जो आपकी कैलकुलेशन को सरल बनाए। जल्दी से खींच के बताओ क्या मानना चाहेंगे, चार आठ बारह से कटने वाली संख्या बताएं। हम कह रहे हैं कॉमन मल्टीपल बताना, लेकिन कैलकुलेशन को छोटा रखने के लिए आप लोएस्ट, छोटी से छोटी संख्या मानेंगे, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल यानी कि एलसीएम। रेशियो में सब सिखाया कि नहीं? चार आठ बारह का कॉमन मल्टीपल कितना कितना बता रहे हैं आप सारे लोग? बहुत शानदार, 24 बता रहे हैं भाई, ठीक है। तो हमने मान लिया 24 24 लीटर के तीनों कंटेनर हैं। अगर 24 24 लीटर के कंटेनर हैं तो हर जगह पे देख लो मिल्क कितना है, वाटर कितना है, मिल्क कितना है, वाटर कितना है, मिल्क कितना है, वाटर कितना है। तीनों कंटेनर में देखे ना दूध और पानी कितना कितना है। चार की वैल्यू चौबीस तो एक की वैल्यू हो गई छह, यानी एक की वैल्यू छह, तो भाई इसमें दूध कितना अट्ठारह लीटर और भाई ये पानी कितना छह लीटर। इसमें पहले वाले में दूध 18 लीटर 6 लीटर, इसमें आठ की वैल्यू 24 तो एक की वैल्यू कितनी तीन, यानी इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी आप कहोगे 15 लीटर, इसकी वैल्यू आ जाएगी 9 लीटर, कहो हाँ।
बारह की वैल्यू चौबीस, तो एक की वैल्यू दो हो गई, यानी ये वैल्यू आ जाएगी चौदह लीटर के बराबर, ये वैल्यू आ जाएगी दस लीटर। कहो हाँ। जब इन तीनों को आप आपस में मिला देंगे मेरे भाई तो दूध दूध आपस में जुड़ जाएगा और पानी पानी आपस में जुड़ जाएगा। बोलो राधे राधे। हाँ, फ्लो फ्लो में हो जाता है कभी कभी। तो जरा इनको ऐड करें, अट्ठारह और पंद्रह मिलके कितना हुआ तैंतीस, और तैंतीस और चौदह मिलके जरा इनको ऐड करें अट्ठारह, देखो दूध दूध आपस में जोड़ना, पानी पानी आपस में जोड़ना, अट्ठारह पंद्रह तैंतीस, तैंतीस और चौदह मिलके कितना हो जाएगा तैंतीस चार सैंतीस दस सैंतालीस, फोर्टी सेवन हो जाएगा। अठारह पंद्रह तैंतीस, तैंतीस और चौदह मिलके हो जाएगा सैंतालीस, ठीक है। अच्छा पानी पानी आपस में छह और नौ मिलके पंद्रह, पंद्रह और दस मिलके हो जाएगा पच्चीस के बराबर। तो क्या सबका फोर्टी सेवन रेशियो ट्वेंटी फाइव आया है? और अगर हाँ तो बताएं क्या आपने इसी अप्रोच से किया था? अगर हाँ, अगर नहीं किया था तो बताएं क्या आपको ये समझ आया? जल्दी से मेरे दोस्तों, क्योंकि इससे इसी से अगर ये नहीं समझ आया तो अगला नहीं समझ आएगा, ठीक है। अगला जस्ट इसी से कनेक्टेड है। आपका ध्यान आकर्षित करना चाहेंगे इस चीज की तरफ जो इसने बोला था कि there are three containers of the equal capacity. ये इक्वल कैपेसिटी ही है, ये इक्वल कैपेसिटी ही है इसका सूत्रधार जो आपने इतनी आसानी से इसे कैलकुलेट कर दिया है। मेरी बात समझ पा रहे हो दोस्तों? इक्वल कैपेसिटी को आपने अपनी तरफ से एज्यूम किया। कैसे एज्यूम किया? जो भी रेशियो दिए गए थे उनको ऐड करके उनका कॉमन मल्टीपल आपने एज्यूम किया ताकि कैलकुलेशन मेरी इजी रहे। बदलाव के नाम पे अब क्या हो सकता है कि जो इक्वल क्वांटिटी, यानी कि इक्वल का मतलब क्या होता है, वन रेशियो वन दिया गया था। इट मे बी पॉसिबल कि ये रेशियो दे दे कि भैया इन दोनों की कैपेसिटी इतने अनुपात में है, पांच रेशियो तीन के अनुपात में है, यानी हम इसको ऐसे शब्द बोलेंगे कि पांच और तीन के अनुपात में मिलाया गया। अब पकड़ पाए, पांच और तीन के अनुपात में मिलाया गया, ऐसे समझना। आगे बढ़ रहे हैं मेरे दोस्तों, ठीक है। थोड़ा लाइक वाइक थम्सअप वम्सअप मारते रहो, ठीक है। थोड़ा पसीना बहुत ज्यादा हो रहा है, बहुत ज्यादा गर्मी हो गई तो थोड़ा आप लोग प्यार देते रहो, है, ताकि कोई दिक्कत ना हो मुझे, पूरा कंटिन्यू जोश के साथ बोलते रहे, ठीक है। आइए चौथे सवाल पे लीजिए, टाइमर स्टार्ट होता है। बस <clears throat> शाबाश। उसी तरीके का सवाल है मेरे भाई। अभी देखना थोड़ा सा हमने चेंज किया है, अभी उसी पे मजा आएगा आपको। अगर आप सीखना चाहें तो हम सब सिखा देते हैं, आप सीखें तो सही। मुद्दा यह है कि आप कितना गंभीर है। चलिए शाबाश। सर मोटे हो गए क्या अभी तत्काल ही, अभी आज ही हुए क्या? हम लॉकडाउन में हुए अच्छे से। चलिए अब देखो ध्यान से, दो वेसल की बात की गई दोस्तों, ए और बी, ठीक है भाई। दो वेसल, अभी पिछले वाले में तीन वेसल थे, इस वाले में दो वेसल हो गए, ठीक है, दो वेसल बना दिया मैंने, क्लियर। दो वेसल है। अच्छा इन सब में मिल्क वाटर का रेशियो दिया है कितना, चार और एक, यानी नौ और ग्यारह। क्या क्या रेशियो दिया है दोस्तों, चार और एक, और साथ ही साथ क्या दिया है दोस्तों, नाइन और इलेवन दिया है। बोलो हाँ, क्लियर। क्या इनकी कैपेसिटी बराबर है? क्या इन दोनों को बराबर बराबर मिलाया जा रहा है पिछले सवाल की तरह? बोलो बोलो, क्या ये जितने लीटर का ये उतने लीटर का ये है, क्या दोनों को आप वही सेम चीज मानेंगे? नहीं, <laughs> परिवर्तन तो यही था, they are mixed in ratio three ratio two.
इनको किस अनुपात में मिलाया जा रहा है? तीन अनुपात दो में, यानी कि अगर आपने इसका तीन लीटर लिया तो आपने इसका दो लीटर लिया। मेरी बात समझ पा रहे हैं दोस्तों? यानी हम कह सकते हैं अगर आपने इसका तीस लीटर लिया तो आपने इसका बीस लीटर लिया। मेरा सवाल ही सॉल्व हो गया पूरा। सबका आंसर आना चाहिए मेरे दोस्तों। तीन और दो के रेशियो में मिला है ना, मैंने मान लिया इनकी कैपेसिटी ही तीस और बीस है, मैंने मान लिया इनकी कैपेसिटी है मेरे दोस्तों तीस और बीस है। हमने कहा ये मिल्क रहा, ये वाटर रहा, ये मिल्क रहा, ये वाटर रहा, ठीक है। अब तीस और बीस आपको दिया गया है मेरे दोस्त, चार और एक की वैल्यू पांच, पांच की वैल्यू अगर तीस लीटर के बराबर तो एक की वैल्यू हो गई छह लीटर के बराबर, छह से कर दिया मल्टीप्लाई, यहां पे दो आ गया चौबीस, ये आ गया हमारा छह लीटर के बराबर। नौ एक ग्यारह नौ बीस, बीस की वैल्यू बीस तो एक की वैल्यू एक, यानी ये तो मेरा नौ लीटर, ये तो मेरा ग्यारह लीटर। दूध दूध आपस में ऐड कर दो, पानी पानी आपस में ऐड कर दो। जब मैंने दूध दूध को आपस में ऐड किया तो आ गया थर्टी थ्री, और जब मैंने पानी पानी को ऐड किया आपस में तो आ गया सेवनटीन, यानी हम कह सकते हैं कि थर्टी थ्री रेशियो सेवनटीन मेरे सवाल का सही जवाब option number D correct answer रहा। ये करना था आपको। कितने लोग का सही जवाब आया भाई? माधुरी जी ऑप्शन डी बता रहे हैं, सुमन मौर्य जी ने ऑप्शन बी बताया है। ओके, कोई मुझसे फ्रेंडशिप करेगा? हाँ भैया, इसे अगर पढ़ लेते ना आप हैं तो इतना संघर्ष ना करना पड़ता आपको फ्रेंडशिप के लिए। आप हैं बहुत अच्छे हैं आप, है ना, लेकिन ऐसा मतलब <laughs> अरे यार जान दो, कुछ नहीं बोलेंगे अभी, ठीक है, क्लियर, ठीक है, डन इतना। चलो, तो उम्मीद करते हैं अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आपकी लाइक्स की संख्या भी बताती रहनी चाहिए कि हाँ आपको अच्छा लग रहा है, आपको समझ आ रही हैं चीजें, ठीक है। इंपॉर्टेंट तो है वो तो हम जानते हैं, लेकिन आपको समझ भी आ रहा है, आपके लाइक्स और थम्स अप बताएंगे मेरे दोस्तों। आइए पांचवें सवाल पे बढ़ रहे हैं, इस सवाल पे आ जाओ। अब आ गए हम लोग किस पे, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, और वो है मेरे दोस्तों Alligation. बहुत ध्यान से इस चीज को समझना। पूरी अर्थमेटिक के जो भी टॉपिक्स होते हैं, चाहे हम दोस्तों बात करें टाइम एंड वर्क की, चाहे हम बात करें आपका स्पीड टाइम डिस्टेंस की, आप प्रॉफिट लॉस की, हर जगह पे यूज करते हो Alligation, इसलिए आपके लिए समझना आवश्यक है कि Alligation क्या होता है। लीजिए आपका टाइमर शुरू होता है दोस्तों। Alligation यहाँ पे हम लोग शुरू करने चल रहे हैं, शाबाश। अब बस कंपटीट करना, बीट करना एक दूसरे को, शाबाश जल्दी से, <clears throat> ठीक है। समय समाप्त हुआ, टाइम अप, बहुत बढ़िया। देखो दोस्तों, Alligation सॉल्व करने के लिए सबसे प्राइम रिक्वायरमेंट क्या होती है, सबसे पहली रिक्वायरमेंट कि आप Alligation कब अप्लाई करेंगे, ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। आपको ये समझ आ जाए कि Alligation कब लगाते हैं हम लोग। ध्यान रखें, जब भी हम किसी भी दो अलग अलग mixture या कोई भी क्वांटिटी हो, किन्हीं भी दो अलग अलग चीजों को हम मिक्स करते हैं, कोई एक चीज बनाते हैं। इस शब्द को बहुत ध्यान समझना, क्योंकि तुम्हें पूरी अर्थमेटिक में लगाना है Alligation. एक सवाल मात्र पे मत फोकस करो, सोचो ये पहली ईंट है आपके एक बिल्डिंग की, ठीक है। तो जब भी हमें पता चल जाए कि दो अलग अलग मात्राएं हैं और उनको मिला करके आप एक कुछ एक mixture बना रहे हो, या फिर जब आपको यह पता चल जाए कि कोई भी एक चीज है जो कि दो पार्ट में ब्रेक हो रही है, जैसे कि आप सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट में फ्रेमिंग देखते हैं ना, एसआईसीआई में देखते हो कि हाँ भैया ठीक है, इतने पैसे दो अलग अलग पार्ट में वो किए गए। आपने आप ये फ्रेमिंग देखते हो कि भाई एक आदमी है, एक रेडियो खरीदता है, घड़ी खरीदता है, उन सब जगहों पे Alligation लगता है। मतलब कोई वैल्यू दो पार्ट में रखो या दोनों को मिलाकर के कोई एक बना लो, तो बात एक ही है, एक, ठीक है, कान चाहे इसे पकड़ो चाहे इसे पकड़ो। तो उस जगह पे हम Alligation का प्रयोग करते हैं। Alligation का प्रयोग करने में कौन सी बात हमें ध्यान रखनी होती है, ठीक है, कौन सी बात ध्यान रखनी होती है कि आप जो भी, आपको क्या होता है इनके बारे में जानकारी दी जाती है, आपको इसके बारे में कोई जानकारी दी गई, इसके बारे में कोई जानकारी दी गई, यूजुअली कीमत वगैरह दी जाती है, हाँ भैया पचास रुपए वाली चाय की पत्ती को दस रुपए वाली चाय की पत्ती के साथ किस अनुपात में मिला है, तो इनके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दी जाती है और mixture के बारे में भी कोई ना कोई आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी जाती है। उसके बाद बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू घटाते हैं, जो भी हमारे सामने लास्ट में मिलता है वो रेशियो किसका होता है, जिस अनुपात में आपने इनको मिलाया है। बस इतना सा कंसेप्ट है इसका। जिस अनुपात में, यानी इनकी मात्राओं का अनुपात मिलता है। आप यहाँ पे कुछ भी रखे हो, चाहे सीपी सी, अगर सीपी रख रहे हो तो हर जगह पे सीपी रखो। मिल्क वाटर का कंपोजिशन, अगर आप मिल्क रख रहे हैं तो मिल्क तीनों जगह पे मिल्क रखें, ऐसा नहीं कि एक जगह मिल्क रख दिया एक जगह वाटर रख दिया। आपको मिलेगा हर हाल में क्या सीपी, उनका मतलब इनकी इनकी क्वांटिटी का रेशियो मिलेगा, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आइए अब इस सवाल के माध्यम से और बेहतर आपको समझ आएगा। कहा गया किस अनुपात में ए और बी को मिलाया जाए, किस अनुपात में ए और बी को मिलाया जाए कि भाई to be mix to get 90% milk, मतलब क्या हो, एक ऐसा mixture मिले जिसमें 90% दूध भरा है, ठीक है भाई, 90% दूध भरा हुआ है। और अच्छा ए और बी के बारे में भी बताया इसने, जरा ए और बी की बात देख लेते हैं। कहा यह गया there are 40% water in mixture A और बोला गया 95% मिल्क इन mixture बी। यहीं पे फोकस करना, इसी से आपको बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा। अगर आप मिल्क रख रहे हैं, मिल्क की मात्रा रख रहे हैं, तो आपको हर जगह पे मिल्क की मात्रा रखनी है। जैसे कि आपको यह पता चला कि भाई जो mixture मेरा mixture बी है उसमें 95% मिल्क है, जो मेरा mixture ए है उसमें 40% मिल्क है। आप दोनों जगह अगर मिल्क वहां रखे तो हर जगह पे मिल्क रखो। जो फाइनली हमारा mixture बनेगा उसमें मिल्क कितना होगा, आप कह रहे हो 90% मिल्क होगा। कितना हो जाएगा, 90% मिल्क हो जाएगा। अब बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू दोस्तों घटा दें आप, तो पंचानवे में 90 घटाओगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी 5, और 90 में 40 घटाओगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, सब कुछ सही है, 90 में 40 घटाओगे तो वैल्यू आएगी 50। आप बताएं यहाँ पे रेशियो कितना निकल के आया है, 90 में 40 घटाओगे 5, पंचानवे, सब कुछ सही है, ओके, गलत लिख दिया मैंने, खुद ही गलत लिख दिया। यही चीज हम आपको बार बार कह रहे थे ना, आप अगर मिल्क लिख रहे हैं तो हर जगह पे मिल्क लिखें। आपने 40, 40% क्या है, वाटर है, 40% क्या है मेरे दोस्तों, वाटर। हमें क्या लिखना है यहाँ पे, हमें मिल्क लिखना है। यहाँ पे 40% वाटर दिया, आप खुद बताओ जिस मिश्रण में दूध और पानी भरे हो और उसमें 40% पानी हो तो मिल्क कितना होगा, पता है ना 60%। भाई अगर 100 mixture तो पूरा 100% होगा, अगर पानी 40% तो भाई मिल्क कितना होगा 60%। यानी यहाँ पे हमने मिल्क लिख दिया कितने के बराबर, 60 के बराबर। पंचानवे में 90 घटा दो वैल्यू 5 के बराबर आई, 90 में 60 घटा दो वैल्यू 30 के बराबर आई। अब ये जो अनुपात मिला है आपको वन रेशियो सिक्स, ये किसका अनुपात है, ये किसका अनुपात है मेरे दोस्तों, ये ए और बी का अनुपात है, ये इनकी मात्राओं का अनुपात है, ये इनकी क्वांटिटीज का रेशियो है, ये बात ध्यान रखिएगा।
समझ गए? आप चाहते इस सवाल को तो वाटर से भी निकाल सकते थे, बशर्ते ये कि आप हर जगह पे वाटर लिखें। हम इसी बार पे, इसी बात पे बार बार जोर दे रहे हैं, क्योंकि आगे इसी पे, आगे के सवाल इसी पे चलेंगे आपके, गलतियां भी यहीं पे करोगे, पता लगा यहाँ सीपी लिखे, वहां सीपी लिखे, यहाँ एसपी लिख दिए, यहाँ पे गलती है, तो इसीलिए ध्यान आकर्षित कर रहे हैं। आप अगर चाहते हैं वाटर से करना तो आप वाटर से भी कर सकते हैं। आप जल्दी जल्दी बताओ, पूछ रहे हैं ए में वाटर कितना, आपने कहा चालीस परसेंट गुरु जी, तो बी में वाटर कितना, बी में पंचानवे परसेंट दूध है तो वाटर कितना होगा, वाटर कितना होगा, अरे पांच परसेंट होगा यार। बोलो हाँ, अगर 40 परसेंट पानी है तो पानी तो 40 परसेंट, पंचानवे परसेंट दूध है तो पानी कितना हो जाएगा 5 परसेंट। अच्छा mixture में क्या है दोस्तों, कहा गया 90 परसेंट दूध है, 90 परसेंट दूध है तो पानी कितना होगा 10 परसेंट। अब अप्लाई कर दो, देखो बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू घटाना है, 10 में 5 घटाओगे तो 5 आ जाएगा, 40 में 10 घटाओगे तो 30 आ जाएगा। 5 और 30 का अनुपात कितना रहा, एक अनुपात छह, वन रेशियो सिक्स मेरे दोस्तों, ये हमारे सवाल का जवाब रहा। समझ गए मेरी बात? तो वही चीज मैंने कहा, चाहे तो आप मिल्क रख के निकाले, चाहे तो आप वाटर रख के निकाले, लेकिन ध्यान रखिएगा आपको करना इतना है कि मिल्क लिख रहे हो तो मिल्क ही लिखो, वाटर लिख रहे हो तो वाटर ही लिखो, इस बात का ध्यान रखिएगा। क्लियर इतना? आगे बढ़े हम लोग, आइए ध्यान रखिएगा दोस्तों। लीजिए आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स है, गलती मत करना, उड़ा दो इस सवाल को। चलिए ओके, सिक्सटी होगा सर, बिल्कुल सही बात, किया जाए फटाफट से। चार रिपीट कर दिए बेटा, आप उसको थोड़ा सा पीछे करो आपको दिख जाएगा, ठीक है। इसमें रिपीट करने वाली कौन सी बात है, आप वीडियो को पीछे करके देख लो दोबारा। चलिए भाई शुरू करते हैं। आप ये बताओ इसने लास्ट में क्या बोला है, जरा ध्यान से देखें। कहा जा रहा है कि <clears throat> बहुत ध्यान से समझना चीजों को, वेसल ए है, वेसल बी, ए और बी है। आपको यहाँ पे क्या दिया गया है मेरे दोस्तों, ध्यान से देखें, मिल्क एंड वाटर, मिल्क और वाटर का रेशियो है eight ratio five, five ratio two, सही है इतना। अब देखो इन दोनों को आपने मिला दिया, इन दोनों को मिला दिया, जैसे ही आपने मिलाया यहाँ पे, उस कंडीशन में क्या हुआ कि जो हमारा mixture बना उसमें इतना परसेंट क्या है, मिल्क है। अब बता दो परसेंटेज पढ़ चुके हो नहीं पढ़ चुके हो परसेंटेज? अभी परसेंटेज नहीं पढ़े हो ना, लेकिन फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे ये तो जानते हो ना। जरा फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो इसको, उनहत्तर सही तीन बटे तेरह परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो। पहले तेरह को उनहत्तर में मल्टीप्लाई करेंगे, तेरह गुणे नौ एक सौ सत्रह, ग्यारह का एरिया आ गया, तेरह छंग अठहत्तर, अठहत्तर में ग्यारह जोड़ो, अठहत्तर एक उन्यासी दस नवासी, एट नाइन सेवन हो गया। ऊपर तीन जोड़ा है, प्लस तीन कर दो तो कितना हो गया नौ सौ, नौ सौ बटे तेरह और परसेंटेज है तो सौ से डिवाइड कर देंगे, यानी इसकी फ्रैक्शन वैल्यू हो गई नौ बटे तेरह के बराबर। बहुत ध्यान से सुनना आप, ठीक है, बहुत ध्यान से सुने। जो हमारा वेसल ए है, वेसल ए, ठीक, और यहाँ पे है वेसल बी। जो छात्र रेशियो ना देखे हो, ठीक है, आपके भले के लिए कह रहे हैं, रेशियो जरूर पढ़ लेना अच्छे से यार, क्योंकि पूरी मैथ्स में रेशियो ही चलता है, पूरी अर्थमेटिक में। रेशियो खराब, मैथ्स खत्म वहीं पे मान के चलना, फिर आप रटने की कोशिश करोगे वो ग्रिप बन नहीं पाती। तो रेशियो पे अच्छी पकड़ बनाए आप सारे लोग। शब्दों पे फोकस करें। एट रेशियो फाइव में मिल्क और वाटर का रेशियो है, इसका मतलब अगर हम मिल्क कहें कितना है तो आप कहोगे ना आठ बटे तेरह, अब कहोगे ये कहां से आ गया? एट पार्ट मिल्क है, टोटल कितना है तेरह, एट आउट ऑफ थर्टीन। अगर इस पे फोकस करें फाइव रेशियो टू दिया गया है, यानी यहां पे अगर आप लिखेंगे मिल्क कितना, आप कहोगे पांच बटे और पांच और दो मिलके हो गया सात। फाइनली जो हमारा mixture बना उसमें मिल्क वाटर का रेशियो कितना है, तो आप यहां पे देखें दोस्तों nine upon thirteen part milk है, मिल्क वाटर की जरूरत नहीं, आप ये देखें मिल्क कितना है, तो मिल्क कितना दिखा आपको नौ बटे तेरह दिख गया मिल्क, आपको मिल्क कितना दिखा यहाँ पे नौ बटे तेरह दिख गया। अब बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू सब्ट्रैक्ट कर दो, बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू सब्ट्रैक्ट कर दो, नौ बटे तेरह में आठ बटे तेरह घटाओगे वैल्यू एक बटे तेरह के बराबर आएगी। और नाइन अपॉन थर्टीन और फाइव अपॉन सेवन का जरा मार्जिन लें आप सारे लोग, तो आप मतलब डिफरेंस ही लेना, सात गुणे नौ तिरसठ, तेरह गुणे पांच पैंसठ, पैंसठ और तिरसठ का डिफरेंस कितना आ गया दो, और डिवाइड बाई तेरह सत्ते कितना इक्यानवे। अब ये मत कह देना गुरुजी फ्रैक्शन का घटाना मुझे नहीं आता, ठीक है, उसके लिए फिर सिंप्लीफिकेशन का वीडियो देख लेना आप। क्लियर इतना? दो बटे इक्यानवे और एक बटे तेरह, दो बटे इक्यानवे एक बटे तेरह, क्या करोगे अब आप इसको इंटीजर बनाना, तेरह से कैंसिल मारो कितना आ गया सात, दो बटे सात रेशियो वन है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, टू रेशियो सेवन आपका आंसर आ गया। यानी कि आपने ए और बी को किस अनुपात में मिलाया, दो और सात के अनुपात में। Alligation पे दूसरा सवाल, हम फिर से कह रहे हैं पूरी ग्रिप बनाते बनाते हुए चलो। Alligation, Alligation का दूसरा सवाल हुआ, कुछ आइडिया और लग गया होगा कि हाँ यार करते कैसे हैं, है ना। पहले वाले में आपने देखा सही बात है, मिल्क लिखा इधर मिल्क इधर लिखा, तो बीच में भी मिल्क ही लिखा। यहाँ पे भी आपने देखा हमने यहाँ पे मिल्क की क्वांटिटी लिखी, यहाँ पे भी मिल्क की क्वांटिटी लिखी, तो फाइनल भी मिल्क की क्वांटिटी। अरे आज ही के लेक्चर में मैं आपको दिखा देंगे सिंपल इंटरेस्ट वगैरह पे कैसे अप्लाई करते हैं, ठीक है। देखो चीजें अच्छी लग रही है तो लाइक्स की संख्या बढ़नी रह, बढ़ती रहनी चाहिए मेरे दोस्तों, ठीक है। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, सातवें सवाल पे आते हैं, ध्यान से देखते चलो, करो इस सवाल को, वही Alligation से निपटाओ इसको भी, in two types of brass, ठीक है। इसको आप जानते हो, इसको उस तरीके से करो, इसको Alligation से मत करो। इसको अभी जो मैंने बताया था ना, जैसे कि दो अलग अलग mixture है उनको दो अनुपात तीन के अनुपात में मिला दिया गया, उस टाइप से करो इसको। जब आपको शुरुआत में ही रेशियो दे दिया जाए ना तो वो मेथड सबसे बेहतर होता है। कर तो इससे भी सकते हो लेकिन करने की जरूरत नहीं है, ध्यान रखिएगा। हाँ अगर Alligation लगाओगे, Alligation लगाओगे तो लंबा चौड़ा कैलकुलेशन होगा। आप इसको इस तरीके से करो जैसे हम बताए थे कि दो आपके पास कंटेनर हैं, दो कंटेनर हैं, किस अनुपात में मिला रहे हो इनको, छह और पांच के अनुपात में मिला रहे हो, इनको छह पांच के अनुपात में मिला रहे हो, और यहाँ पे आपको रेशियो दिया है, देखो क्या इसमें सेवन फोर और यहाँ पे कितना दिया है दोस्तों टू और नाइन। इस तरीके से सॉल्व करो, ये तुरंत हो जाएगा। Alligation लगाओगे तो कैलकुलेशन इतनी होगी कि आप छोड़ दोगे लास्ट में। करो इस सवाल को, यानी जब आपको दे दिया जाए कि इस अनुपात में मिला रहे हैं, है ना, तो बचा करो Alligation लगाने से। किया जाए भाई जल्दी फटाफट से, चलिए शाबाश।
ठीक है, अब देखो ध्यान से, <clears throat> हमने कहा कि अगर ये वैल्यू दे दी गई ना, अब अगर अगर आप अगर आप मेरे दोस्तों Alligation लगाएंगे तो बीच में आपको mixture में जो है फाइनली जो mixture हो रहा है, ठीक है, जो नया mixture जो आपका नया बन रहा है उसमें आपको पता नहीं है, वही निकालना है, तो उसको वेरिएबल मानोगे, फ्रैक्शंस को घटाओगे, बहुत कैलकुलेटिव हो जाएगा कैलकुलेशन। ये मेथड आपका बहुत बेहतर होता है ऐसे टाइप के सवालों के लिए कि जब आपको कंपोजिशन भी दिया हो कि हाँ इस इस अनुपात में है और इसको इस अनुपात में मिला रहे हो, तो सबसे बेहतर विकल्प यही होता है। एक बार कमेंट बॉक्स में बताइए क्या आपने ऐसे किया कि Alligation, सब लोग पहले कमेंट बॉक्स में ये बताएं जिन लोगों ने सॉल्व कर लिया है कि क्या आपने इस तरीके का इस्तेमाल किया है या फिर आपने Alligation का प्रयोग किया है। एक बार कमेंट बॉक्स में बिल्कुल रफ्तार के साथ आप बताएं इस चीज को। बहरहाल यहाँ पे हम लोग सॉल्व करते हैं। यहाँ पे कितना दिख रहा है आप कहोगे सात चार ग्यारह, यानी ये ऊपर वाली संख्या मेरी ग्यारह से कटनी चाहिए। यहाँ पे कितना लिखा है नौ दो ग्यारह, यानी ऊपर वाली संख्या मेरी ग्यारह से कटनी चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि ऊपर वाली संख्या मेरी ग्यारह से कटे तो आप क्या करो, ग्यारह ही ग्यारह दोनों जगह पे है, ग्यारह से मल्टीप्लाई कर लो। हमने मान लिया कि भाई चलो जो दोनों हैं, देखो छह अनुपात पांच में ही है ना, सिक्स रेशियो फाइव में ही है वो, जो हमारे दोनों आपके, ये पहला टाइप का है हमारा ब्रास, ये दूसरा टाइप का ब्रास है, मतलब mixture ही एक तरीके से, कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता नया शब्द देने से। तो अब ये बताएं आपकी यहाँ पे वैल्यू कितनी आ गई, देखो ग्यारह की वैल्यू छियासठ के बराबर, तो वन यूनिट की वैल्यू सिक्स, यानी यहाँ पे कितना हो जाएगा सात छंग बयालीस, और ये कितना हो जाएगा चार छंग चौबीस, हो गया क्लियर। यानी यहाँ पे जो हमारा कौन कौन सी चीजें हैं, जिंक और कॉपर एंड जिंक, ठीक है। फिर लास्ट में क्या है दोस्तों, कॉपर एंड जिंक की ही बात की गई ना। चलो ये हमारा कॉपर, ये है हमारा जिंक, ये है कॉपर, ये है हमारा जिंक, जैसे दूध पानी करते हो मिल्क एंड वाटर, उसी टाइप में। यहाँ पे कितना हो जाएगा, देखो 11 की वैल्यू 55 तो एक की वैल्यू 5 आ गई, और 5 से जब मल्टीप्लाई करेंगे इस चीज को तो ये हो जाएगा 10, ये हो जाएगा मेरा 5 से मल्टीप्लाई करके 45 के बराबर, ठीक है। आपको कॉपर और जिंक मिल चुका है। अब आपको पता है कॉपर कॉपर आपस में ऐड होंगे, बयालीस और 10 को ऐड कर दिया, वैल्यू कितनी आ गई बावन के बराबर, और 24 और 45 आपस में ऐड होंगे, 40 20 60 5 4 9, यानी कितना आ गया उनहत्तर के बराबर। क्लियर है। तो बावन और उनहत्तर हमारा फाइनली हमारे पास आ चुका है, और हमसे यही पूछा था कि कॉपर और जिंक का रेशियो क्या हो जाएगा दोस्तों, बावन और उनहत्तर। आप खुद करना एक बार, मेरी सलाह मानो। अच्छा बताया नहीं आप लोगों ने कैसे किया, एक बार मेरी सलाह मानना आप। आप एक तरीका तो ये होता है जब आपको ये रेशियो दे दिया जाए और बताया जाए इस मतलब इस प्रॉपर रेशियो में इनको मिला रहे हैं, सीख लेना यार। हम फिर से कह रहे हैं, जब आप लोग ऐसे बाद बाद में कहते हो, बाद में कहते हो अर्थमेटिक नहीं हो रही, ये नहीं हो रही, तो मुझे लगता है कि यार फिर हमारे साइड से क्या गलती हुई, हम तो पूरी ताकत से पूरी एनर्जी के साथ चीख चीख के पढ़ा रहे थे, तो मिस्टेक कहाँ से होती है फिर, आप ही की साइड से होती है ना। और आप अंदर से तो चाहते नहीं एग्जाम टाइम में, तो सब में मन करता है यार यार खूब अगर स्कोर बढ़िया आए तब कितना बढ़िया बात हो ना, समझ गए। तो इसलिए ध्यान रखें इन चीजों को, अभी सीख रहे हो अभी शिद्दत के साथ सीखते रहें। मेरी बात समझ पाए तो एक बार Alligation से भी करना आप, ठीक है। आप बीच में वेरिएबल मानना, क्रॉस करना, निकालना रेशियो, उठा के बराबर कर देना छह पांच के, वहां से एक ही वैल्यू मिलेगी, ठीक है। देखना कैसे होता है, कितना लंबा चौड़ा कैलकुलेशन। अब आ जाते हैं, बड़ा आपका फेवरेट सवाल है, इस टाइप का सवाल खूब देखते हो ना। चलो देखो यहाँ पे हम वेरिएबल मानेंगे, है ना, यहाँ पे हम लोग एज्यूम करने चल रहे हैं। देखो ध्यान से, आपको बता दिया कि चार और पांच के Alligation लगाने चल रहे हैं, ठीक है, Alligation लगाने चल रहे हैं। आपसे कुछ चीजें पूछेंगे, मुझे बताना सारे लोग। एक्चुअली कमेंट थोड़ा लेट करते हो आप लोग। देखो दो टाइप के चावल हैं, दो टाइप के चावल, यानी ये पहला टाइप का चावल, ठीक, और ये दूसरा टाइप का चावल। जैसे अभी आपको दो mixture को मिला रहे थे तो कहीं पे मिल्क का परसेंटेज वाटर परसेंटेज दिया रहता था ना, रेशियो दिया रहता था, मिल्क की क्वांटिटी वाटर की क्वांटिटी। ऐसे यहाँ पे इनके बारे में प्राइस दे रखी है। पहले वाले की प्राइस कितनी है, चौदह रुपए पर किलोग्राम। दूसरे वाले की प्राइस कितनी है, साढ़े बारह रुपए पर किलोग्राम। पहले वाले की प्राइस चौदह रुपए पर किलोग्राम, दूसरे वाले की प्राइस साढ़े बारह रुपए पर किलोग्राम, ठीक है। देखो चीजों को हम सिस्टमेटिक तरीके से आपको करवा रहे हैं। अगर सिस्टमेटिक तरीके से और लेवल और ऊपर लेके जाना काफी, अभी तो पहली क्लास है, इसका लेवल भी उठेगा, और लेवल जैसे मेंस लेवल तक की चीजें करनी है तो दक्ष जरूर ज्वाइन कर लेना। इवन हम सबको सलाह देंगे कि दक्ष जरूर ज्वाइन कर लो, ठीक है। ज्वाइन करने से होगा क्या, जैसे दक्ष वाले बच्चे यहाँ पे भी प्रैक्टिस करते हैं, है ना, तो बेहतर हो जाएगी आपकी तैयारी, ठीक है। तो जो लोग ना ज्वाइन किए हो ज्वाइन करके एक बार देखें जरूर आखिर दक्ष है क्या, क्यों इतना दक्ष दक्ष होता रहता है। तो एक बार ज्वाइन करके देखना, दक्ष फाइव चल रहा है इस समय। देखो इनको चार और पांच के अनुपात में मिलाया गया, मान लो इस बात को चार और पांच के अनुपात में मिलाया गया। हमें प्राइस पता है चौदह और साढ़े बारह। यहाँ पे क्या लिखे बेटा, सोलह। बताना यस या नो, हम वेट कर रहे हैं यहाँ पे कमेंट का। बताओ क्या यहाँ पे सोलह लिखे, क्या यहाँ पे सोलह लिखे कि ना लिखे, इतना बता दो बस जल्दी बताया जा भाई, जल्दी खींच के बताओ ना यार, इतना आराम आराम से नहीं। सोलह लिख दें, यस सर, अच्छा जी। देखो ये लड़ाई झगड़ा मत किया करो यार, है ना, लड़ाई टाइप का माहौल बना दियो क्या तुम लोग। गुरुजी चैट बॉक्स ऑफ कर दीजिए प्लीज। हाँ ये पेड वाली सुविधा है, चैट बॉक्स ऑफ करना। चलो तो लिखें सोलह, no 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 no, कुछ लोग यस भी कह रहे हैं और बहुत सारे लोगों ने लिखा भी होगा, सोलह रुपए लिख भी दिया होगा। गलती कहां से हुई? हमने कहा था ना चीजें सेम डिग्री में रखी जानी चाहिए। अगर पहले आप यहाँ पे देखो मिल्क लिखते थे तो हर जगह पे मिल्क लिखते थे, वाटर लिखते थे तो हर जगह पे वाटर। ये बताओ ये चौदह क्या है? ये चौदह कॉस्ट प्राइस है बेटा। साढ़े बारह रुपए क्या ये कॉस्ट प्राइस है? और उसने कहा सोलह रुपए में बेचने पर, यानी सोलह क्या है, वो सेलिंग प्राइस है। सोलह में बेचने पर यानी सोलह सेलिंग प्राइस है। हम सीपी सीपी के साथ सोलह कभी नहीं लिख सकते, ये बात ध्यान रखना। इसका मतलब क्या आपको mixture की कॉस्ट प्राइस पता है क्या? क्या आपको पता है कि mixture की कॉस्ट प्राइस क्या है? mixture की कॉस्ट प्राइस मुझे नहीं पता। हम लोग क्या करेंगे, mixture की कॉस्ट प्राइस एज्यूम कर लेंगे। मैंने मान लिया mixture की कॉस्ट प्राइस चलो ए है। अब बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू घटाना होता है, ध्यान रखिएगा।
चौदह ए से बड़ा है तो साढ़े बारह ए से छोटा होगा, साढ़े बारह ए से छोटा है तो आप लिखेंगे ए माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ध्यान रखिएगा ए माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव। और यहाँ पे चौदह बड़ा है, चौदह में ए घटाओगे तो क्या लिखोगे आप, चौदह माइनस ए ऐसे लिखेंगे। और ये जो अनुपात है, ये जो रेशियो मिला ना आपको, यही रेशियो क्वेश्चन ने दे रखा है कि इनको चार और पांच के अनुपात में मिलाया जाता है, ठीक है ना, इन्हीं को चार और पांच के अनुपात में मिलाया जाता है। तो मिला दो, आप लिखेंगे क्या, A minus twelve point five divide by फिर कितना, फोर्टीन माइनस ए, और ये वैल्यू है हमारी चार बटे पांच के बराबर। अब जरा इसको सिंप्लीफाई करें, इधर कितना आ जाएगा आपको हो गया फाइव ए माइनस बारह दशमलव पांच, सही है सब कुछ, ठीक है ना। पहले वाला आ, उल्टा लिख दिए है ना, उल्टा लिख दिए हैं, पहले वाले की कॉस्टिंग बारह, वही तो सोच रहे हैं यहाँ पे इंटी फ्रैक्शन वो आ रहा है, यहाँ पे डेसिमल आ गया, मैंने उल्टा लिख दिया ये चीज, ये उल्टा लिखा है। अब जब वो उल्टा लिखे तो सब उल्टा ही हो गया। फिर से लिखते हैं, देखो अब ध्यान से, मैंने क्या किया था, बारह दशमलव पांच उधर लिख दिया था ना, तुम लोग भी याद नहीं दिलाए यार, देखते रहा करो कहीं पे इधर उधर अगर लिख दें। पहले वाले की प्राइस बारह दशमलव पांच है, हमने क्या लिख दिया था, पहले वाले की प्राइस चौदह लिख दिया था, है ना। ये वैल्यू कितनी है, आपने कहा फोर्टीन, ये मुझे नहीं पता। अब आप करें तो चौदह में एक घटाओगे तो चौदह माइनस ए हो जाएगा, और इस साइड कितना होगा, ए माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव हो जाएगा, और ये अनुपात दिया है चार अनुपात पांच के बराबर। अब कर दो चौदह minus A divide by A minus twelve point five और बराबर है ये कितने के, चार बटे पांच के बराबर। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, चौदह पंचे कितना हो गया सत्तर, माइनस का फाइव ए बराबर ये कितना हो जाएगा फोर ए माइनस बारह दशमलव पांच को चार से मल्टीप्लाई करो कितना आ जाएगा पचास के बराबर। ठीक, पांच और चार मिलके हो गया नाइन ए, सत्तर पचास मिलके हो गया एक सौ बीस, तो ए की वैल्यू आ गई चालीस बटे तीन के बराबर। एक सौ बीस बटे नौ करोगे चालीस बटे तीन आ जाएगा ना, यानी कि mixture की कॉस्ट प्राइस मिल गई चालीस बटे तीन के बराबर। ये क्या है चालीस बटे तीन, ये है mixture की कॉस्ट प्राइस। सेलिंग प्राइस कितनी है सोलह रुपए। आपसे यही पूछा ना कितने का प्रॉफिट होगा, यही पूछा ना कितने का प्रॉफिट होगा, ये तो पूछा कितने का प्रॉफिट होगा, यानी आपको सीपीएसपी का रेशियो मिल जाए आपका काम हो जाएगा। चालीस बटे तीन से कैलकुलेशन करना थोड़ा सा ऑकवर्ड लग रहा है, आप एक काम करो रेशियो ले लो इनका, चार से कैंसिल करोगे दस आएगा, चार से इसको कैंसिल करो कितना आ जाएगा ये चार आ जाएगा। हम्म चार से कहा है दो, अरे आठ से कैंसिल मारो तो आठ पंचे चालीस और आठ दूना सोलह, अब तीन से मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा पांच रेशियो, ऊपर कितना बचा है दो ना, तो ये हो जाएगा छह, फाइव रेशियो सिक्स। कितने परसेंट का प्रॉफिट दिख रहा है, एक का प्रॉफिट, एक का प्रॉफिट पांच पे, तो बताइए सौ पे कितना आपका जवाब, बीस परसेंट ऑप्शन है। इसको देखो, अच्छा आपने परसेंटेज अभी नहीं किया है इस, इस क्लास में, आगे आप सारे लोग जब करोगे तो सीखोगे इस चीज को कि जब भी किन्हीं दो नंबर के बीच में परसेंटेज कंपैरिजन किया जा करना हो, जब भी किन्हीं दो नंबर के बीच में परसेंटेज कंपेयर करना हो, हमेशा उनका रेशियो ले लिया करो पहले। भाई प्रॉफिट कैसे मिलेगा, सीपीएसपी का कंपैरिजन करने से, सीपी और एसपी का कंपैरिजन करने से। मेरी बात समझ पा रहे हो? उस तरीके से यहाँ पे किया हमने, थोड़ा कैलकुलेशन आसान हो गया, नहीं चालीस बटे तीन से करते तो थोड़ा टाइम लग जाता आपको, पांच और छह से करना ज्यादा आसान है, है कि नहीं। आइए और आगे बढ़ते हैं नौवें सवाल पे, समझ गए ना पूरी कहानी। अब देखो Alligation से भी ये भी होगा, एसआई का क्वेश्चन है, Alligation सीख रहे हो ना, Alligation सीखो अच्छे से।
सब लोग इसका आंसर दे भाई फटाफट, ठीक है, सब लोग आंसर दें इसका। आंसर आ गया भाई रितेश कुमार चार हजार, रितेश कुमार चार हजार, छह हजार, बाकी किसी का आंसर नहीं दिख रहा मुझे। हम्म, विनोद कुमार बाय सर, ठीक है बेटा बाय। क्वाइट कंफ्यूजिंग। ट्विंकल कह रही है रिपीट। ट्विंकल तुम एक काम करो पीछे, हाँ थोड़ा वीडियो पीछे करके देख लो, Alligation जहां शुरू हुआ है। देव अदक पहली बार हंसता हुआ दिखा है लड़का मुझे आज। चलिए शुरू करते हैं। देखो आपको देखो ये पता चल गया भाई कि कुछ पैसे हैं, देखो यही है ना दस हजार रुपए, ये जो दस हजार रुपए हैं ये हमारे दो पार्ट, अभी तक जितने सवाल किए उसमें आप क्या कर रहे थे कि कुछ दो अलग अलग चीजें होती थी उनको आप मिला रहे होते थे। अब हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे, इसको हम दो अलग अलग पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं। इन पहला पार्ट ये रहा, दूसरा पार्ट ये रहा, ठीक है। हम ये देख पा रहे हैं कि भाई पहले पार्ट पे जो रेट है वो कितनी है, एट परसेंट। अगर एक साल की इंटरेस्ट लिख रहे हो तो एक ही साल की लिखना, वहां पे भी एक साल की दस परसेंट। और जब आपको टोटल मिला, टोटल कितना मिल गया नाइन पॉइंट टू परसेंट, लिख दिया नाइन पॉइंट टू परसेंट। बड़ी वैल्यू से छोटी वैल्यू घटा दो, दस में नौ दशमलव दो घटाओगे तो जीरो पॉइंट एट आ जाएगा, और नौ दशमलव दो में आठ घटाओगे तो एक दशमलव दो आ जाएगा। इनका रेशियो लो, चार से कैंसिल करोगे कितना आ जाएगा, टू रेशियो थ्री के बराबर, ठीक है, कितना आ जाएगा टू रेशियो थ्री। यानी ये दस हजार रुपए है जो है ना, ये जो दस हजार है मेरे दोस्तों, ये दो और तीन के अनुपात में बटे हैं। क्या पूछा गया दोनों बताओ, तो दस हजार को दो तीन के अनुपात में बांट बांट दो आप, चार हजार छह हजार आपका आंसर आ गया, ऑप्शन है। तो Alligation की कहानी समझ आ गई, समझ गए Alligation की कहानी समझ आई कि नहीं, इतना बता दो, ठीक है ना। अब इसके आगे की जो ये कहानी होगी है ना, ये जो सक्सेसिव वाले हैं, देखो ये बार बार जो प्रोसेस रिपीट करने वाला होता है, इस टाइप के सवालों से कल शुरुआत करेंगे। मतलब रिप्लेसमेंट वाला जो प्रोसेस होता है बेहद इंपॉर्टेंट। सेकंड क्लास कल होगी तो जरूर जुड़ना मेरे दोस्तों। और इस सवाल का आंसर आप होमवर्क, मतलब ये आपके दो सवाल होमवर्क के लिए हैं, एक ये और एक ये, तो इन दोनों सवालों का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर देना, ठीक है। अब ये जान ले कि ये बैच स्टार्ट हो चुका है, मेंस के लिए है, क्लर्क मेंस के लिए, और ये क्रैश कोर्स है जो कल से स्टार्ट हो रहा है। तो जितने आईबी वाले बच्चे हैं वो ये बैच ज्वाइन करना ना भूलें, जिनको मेंस देना है वो ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। कूपन कोड लगाना है आपका वाई वन सेवन नाइन। तो इतना अलग अलग बैचेस से बेहतर विकल्प है कि बैंक महापैक का सब्सक्रिप्शन ले लो साल भर का। साल भर है, ये आखिरी साल है आपके जहां पे बैंकिंग फ्रेश होने वाला है। इसके बाद आपका क्या हो जाएगा, इसके बाद सीटी।
ठीक है, तो ये आखिरी साल है, जम के एक बार लड़ जाओ, भुला के खुद को, खुद को भुला के, ठीक है। तो मेरे दोस्तों सेशन अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें और ज़रूर जुड़े कल। कल यहाँ पे हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं चीज़ों को, ठीक है, ओके। तो चलो खुश रहो, ख्याल रखो, शुभ रात्रि। चलो भोजन वगैरह करो, टाइम हो गया है ना, ठीक है भाई। और चैनल पे नए थे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कल मिलते हैं नौ बजे, ठीक है। आंसर कमेंट बॉक्स में बता देना सारे लोग, ठीक है। चलिए, थैंक यू।